नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का Indias student Academy पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MP Police Constable Pariksha के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। यह कट ऑफ फिजिकल टेस्ट के लिए है दोस्तों, यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं बताने वाला हूँ, ठीक है, फाइनल कट ऑफ नहीं है। यह जो डेटा मैंने तैयार किया है 2017 का डेटा कलेक्ट किया है दोस्तों, उसके बेस पर और करेंटली स्टूडेंट जो फीडबैक दे रहे हैं डे बाई डे पेपर का स्टैंडर्ड कैसा बढ़ रहा है घट रहा है, तो इन सब चीज़ों को मिला के कट ऑफ मैंने तैयार किया है और है फिजिकल के लिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और रिक्वेस्ट करूंगा चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। दोस्तों 2017 में अगर हम वैकेंसी की बात करें 2017 में तो 14,000 वैकेंसी थी, ठीक है, लगभग 14,000 वैकेंसी थी और साढ़े नौ लाख से ज़्यादा फॉर्म भरे गए थे, 10 लाख से कम थे, साढ़े नौ लाख से ज़्यादा थे, ठीक है। तो साढ़े नौ दस लाख के बीच फॉर्म भरे गए थे। अब यहाँ पर दोस्तों जो फॉर्म भरे जाते हैं तो इसमें से तो आधे स्टूडेंट, 50% स्टूडेंट ऐसे रहते हैं जो पढ़ते नहीं और फॉर्म भर देते हैं, कोई भी भर देता है, ठीक है, कोई नौकरी कर भी रहा है तो भर देता है, ऑलरेडी पुलिस में है या किसी अन्य पोस्ट पर है या अन्य डिपार्टमेंट में फॉर्म भर देता है, ठीक है। तो ऐसे लोगों को अगर हम हटा दें तो लगभग साढ़े चार लाख लोग बचते हैं, ठीक है। अब साढ़े चार लाख में भी दोस्तों ऐसे छात्रों को हम हटा देंगे जो फॉर्म भरते हैं और पढ़ाई भी करते हैं, ठीक है, पढ़ाई भी करते हैं, पढ़ाई में अच्छे खासे होते हैं, बट फिजिकल नहीं निकाल पाते हैं, ठीक है। दो प्रकार के स्टूडेंट होते हैं दोस्तों, दो प्रकार के, एक होता है पढ़ने वाला और एक होता है जो फिजिकल एक्टिविटी में बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। तो जो फिजिकल एक्टिविटी में अच्छा होता है वो फिजिकल तो ईजिली निकाल सकता है, बट जो दोस्तों दिन रात से पढ़ रहा है, एकदम M P P S C, U P S C जैसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा, तो उसके लिए फिजिकल निकालना थोड़ा सा टफ हो जाता। तो इन स्टूडेंट को भी हम अगर हटा दें तो लगभग जो स्टूडेंट बचेंगे आपके 2-3 लाख बचेंगे, ठीक है। 2017 की मैं बात कर रहा हूँ। फिर इसमें से दोस्तों अब जिन स्टूडेंट के कम मार्क्स आए हैं तो उनको भी आप निकाल दीजिएगा। तो लगभग लगभग जो कंपटीशन था यहाँ पर दोस्तों कम था 2017 में हम बात करें, और कट ऑफ था जनरल कैटेगरी का 70 नंबर था लगभग जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी कैटेगरी के लिए था 67, एससी के लिए था 56.89, एसटी के लिए था 49, ठीक है, फिजिकल टेस्ट के लिए। और फिजिकल के बाद फाइनल कट ऑफ अलग से तैयार होता है तो उसमें 1-2 नंबर का वेरिएशन रहता है, ठीक है, 2-3 नंबर का।
अब उस टाइम मेजर सोर्स की अगर हम बात करें स्टडी के लिए तो उस टाइम दोस्तों यूट्यूब उतना प्रचलन में नहीं था, ठीक है, उतना ज़्यादा लाइव क्लास लाइव क्लासेस तो चलती ही नहीं थी। यूट्यूब से लोग पढ़ते थे बट कम पढ़ते थे, ज़्यादातर स्टूडेंट कोचिंग और बुक्स को ज़्यादा प्रेफर करते थे। बट करेंटली दोस्तों जो स्थिति है, अब ऐसी स्थिति बन गई है कि लोग यूट्यूब पर बहुत ही अच्छा मटेरियल मिल रहा है और बड़े-बड़े शिक्षक लोग यूट्यूब पर बहुत अच्छा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं और हर स्टूडेंट पढ़ रहा है। हर स्टूडेंट सोते जागते यूट्यूब से पढ़ लेता है। बस में बैठा बैठा जा रहा है तो यूट्यूब से वीडियो देख लेगा, सफ़र पर जा रहा है तो वीडियो देख लेगा, खेत में किसानी कर रहा था यूट्यूब पर वीडियो देख लेगा, तो मतलब कहीं भी यूट्यूब से पढ़ रहा है, ठीक है। तो मतलब अब कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है 2021 की अगर हम बात करें तो। तो दोस्तों 2021 में जो कंपटीशन है, यहाँ पर यूट्यूब से बहुत ज़्यादा लोग पढ़ाई कर रहे हैं और कंपटीशन बढ़ चुका है। उसके बाद बुक से तो पढ़ ही रहे हैं और कोचिंग तो बहुत कम ही छात्र जा रहे हैं। वैसे कोरोना चल रहा है तो कोचिंग वोचिंग सब बंद थी, बट यूट्यूब से लोगों ने दिन रात पढ़ाई की है, ठीक है। बट अब यहाँ पर हम बात करें दोस्तों टोटल वैकेंसी की, तो जो टोटल वैकेंसी है यहाँ पर आप देखेंगे 2021 में 4000 वैकेंसी हैं केवल, बहुत ही कम वैकेंसी हैं अगर हम 2017 से कंपेयर करें। यहाँ पर 5 गुना लोगों को बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, मतलब 4000 का 5 गुना 20000 लोगों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। 20000 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, मैं आगे बताऊंगा आपको किस केस में ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। और सॉरी, यहाँ पर टोटल जो फॉर्म फिल हुए हैं, ठीक है, टोटल फॉर्म जो फिल हुए हैं 12 लाख से ज़्यादा फॉर्म फिल हुए हैं, 12 लाख से ज़्यादा फॉर्म फिल हुए हैं 4000 पोस्ट के लिए। बट अब यहाँ पर दोस्तों दो फैक्टर होते हैं कि 2020 के टाइम पर, 21 के टाइम पर है फॉर्म आया था और लॉकडाउन लग गया, ठीक है, एग्ज़ाम धीरे धीरे डिले होते गया। तो कुछ लोग जो पढ़ने वाले थे वो तो लगातार कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ रहे थे। अब व्यापम में होता क्या है कि ये 2-3 बार एग्ज़ाम इसका डिले हो चुका है, लेकिन अब फाइनली जो एग्ज़ाम हुआ है तो एकदम दोस्तों जो लोग अच्छे से पढ़ रहे थे तो उनके पेपर तो अच्छे जा रहे हैं, बट बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो बीच में ही पढ़ाई छोड़ दिए थे, ठीक है, किसी दूसरे काम में लग गए थे, उम्मीद ही छोड़ दी थी, क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं, जैसे एनटीपीसी के रिजल्ट ही नहीं आ रहा, ग्रुप डी का पेपर नहीं हो रहा है। अब दोस्तों ऐसे स्टूडेंट को अगर हम निकाल दें तो इस 12 लाख में से काफ़ी छात्र कम हो जाएंगे। अब यहाँ पर अटेंडेंस की बात करें तो दोस्तों कोरोना फिर से फैल रहा है, फिर से लॉकडाउन के चांसेस हैं, तो जो अटेंडेंस है बहुत ही कम है छात्रों की। छात्रों को अगर जबलपुर का स्टूडेंट है तो उसको सागर भेज रहा है, सीधी, सतना, मतलब ऊट पटांग उनको सेंटर दिया जा रहा है। तो जो अटेंडेंस बहुत ही कम है छात्रों की, लगभग पचपन, साठ, पैंसठ परसेंट ऐसी अटेंडेंस आ रही है। तो यहाँ पर लगभग दोस्तों आ यहाँ बारह लाख में से लगभग छः लाख स्टूडेंट ऐसे ही आपके निकल जाएंगे, ठीक है। बचेंगे लगभग पाँच से छः लाख स्टूडेंट। अब पाँच से छः लाख स्टूडेंट में ऐसे छात्र जो रहेंगे अटेंडेंस के बेस पर, ठीक है, लगभग पाँच से छः लाख स्टूडेंट अब बचे। अब जो पाँच से छः लाख स्टूडेंट रहेंगे इनमें से कुछ छात्र ऐसे रहेंगे जो फॉर्म भर देते हैं लेकिन पढ़ते नहीं हैं और पेपर देने भी चले जाते हैं, तो ऐसे छात्रों को भी हम निकाल देंगे। जो एक्चुअल कंपटीशन रहेगा दोस्तों वह बहुत ही कम छात्रों में रहेगा, ठीक है। लगभग जो एक्चुअल कंपटीशन रहेगा वह पचास हज़ार से लेकर डेढ़ लाख तक के बीच में रहेगा, ठीक है। और डेढ़ लाख भी बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने। अब यहाँ पर जो पेपर का स्टैंडर्ड है दोस्तों, जो पेपर का स्टैंडर्ड है इसकी अगर हम बात करें तो जो शुरू में जो पेपर थे आठ जनवरी को जैसे पेपर था तो यहाँ छात्रों के नंबर अस्सी से लेकर नब्बे नब्बे तक नंबर आए, मतलब बहुत इजी स्टैंडर्ड था, क्वेश्चन भी आसान थे। बट अब धीरे धीरे जो क्वेश्चन का स्टैंडर्ड है वह बढ़ता जा रहा है। तो जो छात्र आठ जनवरी या नौ जनवरी को पेपर दिए हैं तो उनके ज़्यादा नंबर आए होंगे, बट अब दस जनवरी, ग्यारह जनवरी, बारह जनवरी को जो लोगों ने फीडबैक दिया है तो यहाँ पर छात्रों के नंबर पचपन नंबर, साठ नंबर, पैंसठ नंबर, मतलब पचास से साठ के बीच ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं छात्रों के। तो मार्क्स बहुत ही कम आ रहे हैं, चाहे वह किसी भी कैटेगरी का हो, ठीक है, पढ़ने वाला हो, कम पढ़ने वाला हो, ज़्यादा पढ़ने वाला हो, मार्क्स बहुत ही कम आ रहे हैं अब जो पेपर बन रहे हैं, ठीक है, दस जनवरी के बाद के जो पेपर हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कि इन लोगों के जो मार्क्स हैं दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में बढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि पेपर का स्टैंडर्ड बहुत ही टफ आ रहा है। वैकेंसी की अगर हम बात करें तो वैकेंसी आप देख सकते हैं जो जीडी कांस्टेबल के लिए है, यहाँ पर आप देख सकते हैं general category, OBC, SC, ST और ईडब्ल्यूएस के लिए अलग अलग वैकेंसी यहाँ पर दी हुई है। तो यहाँ पर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है दोस्तों, इस सब इन सब के अकॉर्डिंग मैं बताता हूँ आपको। 2017 को तो आप भूल जाइए क्योंकि उस टाइम उतना कंपटीशन नहीं था, अब कंपटीशन ज़्यादा है, यूट्यूब से लोगों ने खूब पढ़ाई की है। तो यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि फॉर्म ज़्यादा भरे हैं, वैकेंसी कम है तो कट ऑफ ज़्यादा रहेगा, बट ऐसा नहीं है। उस टाइम पेपर इजी थे, उतने ज़्यादा टफ नहीं आते थे, उतना ज़्यादा स्टैंडर्ड नहीं था, बट अभी जो पेपर का स्टैंडर्ड है बहुत ही टफ है, ठीक है। छात्रों के जो मार्क्स हैं पचास, पचपन, साठ ऐसे आ रहे हैं, बहुत ही कम ऐसे छात्र हैं जो अस्सी ला रहे हैं। शुरू शुरू में खूब आए, अस्सी नब्बे मार्क्स आए हैं जो शुरू में पेपर हुए हैं, बट अब नहीं आ रहे हैं। तो जनरल कैटेगरी का जो फिजिकल के लिए कट ऑफ हो सकता है वो दोस्तों सत्तर नंबर से छिहत्तर नंबर के बीच में हो सकता है, ठीक है। इससे कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, बट जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये सब डेटा और जो स्टूडेंट का फीडबैक है और स्टूडेंट खुद ऐसा बोल रहा है कि लगभग इतना कट ऑफ रहेगा, क्योंकि हर स्टूडेंट जो पेपर देने जा रहा है वह यही बोल रहा है कि मैं, मेरा जैसे रूम में एग्ज़ाम था उस रूम में मेरी इतनी रैंक थी, उतनी रैंक थी, मेरे साठ नंबर आए, मेरी दूसरी रैंक थी, मैंने बहुत से लोगों से पूछा, तो छात्र खुद एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहे हैं। तो जनरल कैटेगरी के लिए सत्तर से छिहत्तर नंबर के बीच रह सकता है, ओबीसी के लिए पैंसठ से सत्तर, एससी के लिए पचपन से इकसठ और एसटी के लिए अड़तालीस से पचपन, और यह एक दो नंबर वेरी भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर लोगों ने यूट्यूब से खूब पढ़ाई की है तो उसका खूब फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत अच्छा पढ़ाया गया है इस बार और लाइव क्लासेस तो खूब लोगों ने लगाई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वैकेंसी कम है तो आप यह मत सोचिएगा कि कट ऑफ ज़्यादा रहेगा, ठीक है। कट ऑफ पिछली बार से कम भी रह सकता है और हो सकता है पिछली बार से ज़्यादा हो, बट कट ऑफ कम होने के ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है, क्योंकि पेपर का स्टैंडर्ड थोड़ा सा हाई है इस बार, बड़े ऊटपटांग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे आउट ऑफ सिलेबस पूछ लिए जाते हैं और एक एक लगभग एक शिफ्ट में दोस्तों एक एक पेपर में पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो गलत रहते हैं, जिनमें आंसर जो ऑप्शन रहते हैं वह चारों ऑप्शन गलत रहते हैं, ऐसा भी हो रहा है। अब मैंने एक बात कही थी कि जो कैंडिडेट है वह पाँच गुना से ज़्यादा किस केस में बुलाए जाएंगे, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर दो छात्रों के नंबर एक समान आते हैं, से पचास पचास नंबर आ गए दो छात्रों के जो मार्क्स हैं, तो इन दोनों को बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, ठीक है। इन दोनों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, चाहे छात्रों की संख्या पाँच गुना से ज़्यादा हो जाए, ठीक है। लेकिन जो फाइनल रिजल्ट रहेगा उसमें अगर छात्रों के नंबर बराबर हैं, फिर भी बराबर हैं, तो उस केस में जिसकी जो एज है ज़्यादा रहेगी उसको वरीयता दी जाएगी, ठीक है, उसका सिलेक्शन किया जाएगा।
तो यहाँ पर दोस्तों एक्सपेक्टेड कट ऑफ था और जो प्रीवियस डेटा था और स्टूडेंट का फीडबैक था उसके अकॉर्डिंग है हमने बनाया है और स्टूडेंट ने खुद बताया है कि लगभग इतना कट ऑफ रह सकता है जो एग्ज़ाम देकर आ रहे हैं। तो दोस्तों आप अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा हमें, ताकि आगे चल के हम ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों के मार्क्स के अकॉर्डिंग फिर से कोई एक नया एक्सपेक्टेड कट ऑफ तैयार कर सकें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.